जय हिंद दोस्तों, BYJU'S Government Exam Preparation के इस यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। आज की the day in history series में 6 अक्टूबर के कुछ ऐसे फैक्ट्स मैं आपको बताने वाला हूं जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट हैं। तो इस वीडियो के साथ बने रहिए और शुरू करते हैं इस वीडियो को पहले पॉइंट के साथ। तो पहला पॉइंट है 1862 का जो इंडियन पीनल कोड एक्ट के साथ जुड़ा हुआ है। देखिए आज ही के दिन 6 अक्टूबर को जो हमारा इंडियन पीनल कोड एक्ट है वो लागू हुआ था और 1 जनवरी से ये फोर्स में आ गया था, यानी 1 जनवरी से ऑपरेशनल हो गया था। मैं आपको बता दूं इंडियन पीनल कोड की बात तो ब्रिटिश इंडिया में, यानी जब भारत पर ब्रिटिशर्स का राज था तो उस समय ही 1860 में ये बनकर तैयार हो गया था और उसके बाद अठारह से ये फोर्स में आ गया, यानी अठारह से ये आज के दिन से 6 अक्टूबर से इसको पारित कर दिया गया और लागू कर दिया गया था। इंडियन पीनल कोड एक्ट की बात करें तो देखिए ये वो कोड है जिसमें भारत में अपराधों की परिभाषाएं लिखी हुई हैं और उनके लिए विभिन्न प्रकार के दंड का प्रावधान लिखा हुआ है और इन्हीं के माध्यम से सभी प्रकार के अपराधों के लिए दंड का निर्णय किया जाता है कि किस अपराध के लिए क्या दंड दिया जाना है। तो मैं आपको बताऊं कि इस इंडियन पीनल कोड में कुल मिला के जो अध्याय हैं वो 23 चैप्टर्स में हैं, जिसमें कुल मिला के 511 धाराएं लिखी हुई हैं जिनके अंतर्गत सभी अपराधों की व्याख्या है और उनके लिए दंड के प्रावधान की व्याख्या है। अगर बात करें तो ये इंडियन पीनल कोड जो है ये भारत के साथ साथ पाकिस्तान और बांग्लादेश जैसे देशों में भी लागू है और इसी के साथ साथ ये जितने भी ब्रिटिश उपनिवेशिक देश थे उन सभी में इस तरह का पीनल कोड लागू था, ये भी आपको पता होना चाहिए। दूसरी बात सबसे इंपॉर्टेंट इसके बारे में ये है कि अब तक इसमें देखा जाए तो 76 अमेंडमेंट हो चुके हैं, यानी 76 संशोधन भी इसमें किए जा चुके हैं। और इसके साथ साथ एक और इंपॉर्टेंट बात जो इंडियन पीनल कोड के बारे में है वो याद कर लेनी है आपको, इसकी धारा नंबर 377 जो अभी कुछ वर्षों में इंपॉर्टेंट रही है, न्यूज में रही है, इनके बारे में आपको पता होना चाहिए। देखिए इंडियन पीनल कोड एक्ट की जो 377 धारा है ये होमोसेक्सुअलिटी को यानी समलैंगिकता को अपराध की श्रेणी से बाहर करता है। अर्थात इसके मद्देनजर अब सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि जो समलैंगिक संबंध हैं वो अब अपराध की श्रेणी में नहीं आएंगे, ऐसा फैसला सरकार ने सुनाया था, सुप्रीम कोर्ट ने सुनाया था धारा 377 के मामले में। नेक्स्ट पॉइंट की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है 1994 का यूनेस्को का, जब यूनेस्को ने उन्नीस सौ चौरानवे में यह घोषित किया था कि 1995 यानी उन्नीस सौ पचानवे को हम मनाएंगे United Nations year of tolerance. जी हाँ, उन्नीस सौ चौरानवे में आज के दिन यूनाइटेड नेशंस के एक संगठन यानी यूनेस्को ने यह घोषित कर दिया था, ये घोषणा की थी कि उन्नीस सौ पचानवे का जो साल है उसको हम लोग ईयर ऑफ टॉलरेंस यानी सहिष्णुता वर्ष के रूप में मनाने की घोषणा की गई थी। देखिए नाम से क्लियर है टॉलरेंस, तो इसका मतलब यही है कि पूरे विश्व में सहिष्णुता बढ़े, पूरे विश्व के लोगों में सहिष्णु स्वभाव की वृद्धि हो, उसके लिए जागरूक लोग हों। बस इसी काम के लिए हमने ये काम किया था, जिसके संबंध में उन्नीस सौ चौरानवे में यूनेस्को ने घोषणा की थी कि उन्नीस सौ पचानवे से हम लोग इस वर्ष को संयुक्त राष्ट्र सहिष्णुता वर्ष के रूप में मनाएंगे।
यूनेस्को की अगर बात करें तो देखिए यूनेस्को की फुल फॉर्म है वो बहुत सिंपल सी है जो एग्जाम में पूछ ली जाती है। देखिए यहाँ पर यूएन का मतलब तो वही है यूनाइटेड नेशन, ई का मतलब है एजुकेशन, एस का मतलब है साइंटिफिक, सी का मतलब है कल्चरल और ओ का मतलब है ऑर्गेनाइजेशन, यानी United Nation Educational Scientific and Cultural Organisation. तो जैसा कि इसका नाम है वैसे इसके काम है। जितने भी शिक्षा संबंधी, विज्ञान संबंधी और कला संस्कृति संबंधी वर्क होते हैं उनके संबंध में, उनके संरक्षण के संबंध में यूनेस्को कार्य करता है और इसी ने इस बात की घोषणा की थी। मैं आपको बता दूं कि हर वर्ष 16 नवंबर को हम इंटरनेशनल डे ऑफ टॉलरेंस भी मनाते हैं, ये भी आपको ध्यान में रखना है। यानी सहिष्णुता दिवस जो है वो हम लोग 16 नवंबर को मनाते हैं, ये भी आपको याद रखना है। और उन्नीस सौ पचानवे को हमने पूरे वर्ष हमने सहिष्णुता वर्ष के रूप में मनाया था, ये आपको यहां से ध्यान में कर लेना है। नेक्स्ट पॉइंट की बात कर लेते हैं उन्नीस सौ पचानवे की। तो उन्नीस सौ पचानवे में आज ही जो दो साइंटिस्ट थे, स्विस साइंटिस्ट थे, यानी स्विट्जरलैंड के साइंटिस्ट थे, उन्होंने पहले आइडेंटिफाई किया था, यानी पहला जो आउटसाइड प्लेनेट था हमारे सोलर सिस्टम का, जिसको हम लोग एक्सो प्लैनेट बोल देते हैं, तो ऐसे एक्सो प्लैनेट की पहचान की थी पहली बार। देखिए यहाँ पे एक वर्ड आया है एक्सो प्लैनेट, तो इसको समझ लीजिए। एक्सो प्लैनेट का मतलब होता है ऐसा कोई भी प्लैनेट, ऐसा कोई भी ग्रह जो हमारे सोलर सिस्टम से बाहर कहीं होता है, तो ऐसे ग्रहों को हम लोग बोलते हैं एक्सो प्लैनेट, या ऐसे जो, जो भी और चीजें होती हैं उनको हम बोलते हैं एक्सो प्लैनेट। ये आपको ध्यान करना है। हालांकि एक्सो प्लैनेट की खोज और उनकी पहचान बहुत पहले से ही की जा रही है, लेकिन पहली जो सबसे पुष्ट यानी सबसे जो डेफिनेट जो खोज थी वो उन्नीस सौ पचानवे में की गई थी, ये आपको ध्यान में करना है। अगर मैं इसकी बात करूं तो ये एक्सोप्लैनेट जो था ये एक स्टार है जिसका नाम है 51 पेगासी, ठीक है। तो 51 पेगासी एक स्टार है जिसके चारों तरफ चक्कर लगा रहा था और इसकी खोज की गई थी, ये मैं आपको ध्यान में लाना चाहूंगा। अगर अभी तक की बात हम करें तो अभी 1 अक्टूबर 2020 तक की बात करें तो कुल मिला के ऐसे लगभग लगभग 4354 हमने एक्सोप्लैनेट को पहचाना है, यानी इतने ग्रहों की हमने पहचान कर ली है। बिल्कुल अगर लेटेस्ट की बात मैं आपको बताऊं तो अभी सितंबर 2020 में ही हमने एक नया एक्सोप्लैनेट फाइंड किया था जिसका नाम था वास्प 189b। उसका नाम रखा था हमने वास्प 189b। ये जुपिटर जैसा ग्रह था। जुपिटर के बारे में मैं आपको बता दूं कि जुपिटर एक गैसियस प्लेनेट है जहां पर गैसों की मात्रा अधिक है, तो ऐसा ही ये वास्प 189b हमने खोजा था जिसमें गैसों की मात्रा बहुत अधिक थी और जुपिटर जैसा लगभग लगभग था, हालांकि वजन और साइज में उससे बहुत छोटा था। तो अभी हमने इसको फाइंड आउट किया है सितंबर 2020 में। ऐसे कुछ पॉइंट आपको ध्यान में रख लेने हैं।
नेक्स्ट पॉइंट की बात कर लें तो अट्ठारह में हमारे इंडियन साइंटिस्ट थे जिनका नाम था मेघनाथ साहा, ये उनकी फोटो है। तो इनका जन्म हुआ था आज के दिन, ये आपको ध्यान में करना है। अट्ठारह में 6 अक्टूबर को इनका जन्म हो गया था। मेघनाथ साहा जी की बात करें तो भारतीय खगोल विज्ञानी हैं, एस्ट्रोफिजिसिस्ट हैं और इन्होंने एक अपनी इक्वेशन दी थी जिसको हम कहते हैं साहा इक्वेशन, यानी साहा समीकरण। ये साहा समीकरण क्या करता है? देखिए, ये साहा समीकरण किसी भी स्टार का जो स्पेक्ट्रम होता है उसको फाइंड आउट करता है, उसको फाइंड आउट करने में हमें हेल्प करता है और उसके स्पेक्ट्रम के द्वारा ही स्टार का जो आयोनाइजेशन स्टेट है या स्टार का जो टेम्परेचर है उसके बारे में सटीक जानकारी हमको मिलती है, जो आगे अधिक खोज और जानकारी के लिए बहुत काम में आती है। तो ऐसी साहा समीकरण के लिए हमारे मेघनाथ साहा जी फेमस हैं और भारत के तो जाने माने खगोल विज्ञानी ही हैं। अगर बात करें तो साहा जी ने एक संस्थान की भी स्थापना की थी जो कोलकाता में है, जिसका नाम है साहा नाभिकीय भौतिकी संस्थान। तो ये आपको कुछ पॉइंट यहाँ पर ध्यान में रखने हैं। आगे बढ़ जाते हैं अगली न्यूज की तरफ। तो अट्ठारह सौ अट्ठावन में आज ही के दिन हमारे जो नाना साहब पेशवा जी हैं उनका निधन हो गया था। देखिए, इनके निधन पर थोड़ा डाउट है। डाउट ऐसे है कि अट्ठारह सौ अट्ठावन में ये खबर आई थी कि ये भारत छोड़कर नेपाल चले गए थे, ठीक है, और नेपाल से फिर इनकी कोई सूचना हमें नहीं मिली और ऐसा माना जाता है कि नेपाल में ही इनकी मृत्यु हो गई थी। तो आज के दिन यानी 6 अक्टूबर को ही माना जाता है कि इनकी मृत्यु हुई थी, किंतु कोई पुष्टि इस बात की नहीं है। अधिकतर लोग ये मानते हैं, अधिकतर जो इतिहासकार है वो मानते हैं कि 6 अक्टूबर को इनकी डेथ हो गई थी, परंतु इसकी कोई पुष्टि हमारे पास नहीं है। नाना साहब पेशवा की हम बात करें तो नाना साहब पेशवा के बारे में दो क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट जो आपको ध्यान करने हैं। एक तो इनका बचपन का नाम था धोंधू पंत। ये हमारे एग्जाम में कई बार आया है कि धोंधू पंत कौन थे या धोंधू पंत किसका नाम था। तो धोंधू पंत जो था वो नाना साहब पेशवा का ही नाम था बचपन का, ये आपको ध्यान करना है। दूसरा एक बात बहुत इंपॉर्टेंट है इनके बारे में, वो ये कि अट्ठारह सौ सत्तावन का जो प्रथम स्वाधीनता संग्राम था उसमें कानपुर से इस स्वतंत्रता संग्राम का नेतृत्व भी नाना साहब पेशवा ने किया था। और ये क्वेश्चन एग्जाम में कई बार पूछा गया है कि कानपुर से कौन लीड कर रहा था, तो वो नाना साहब पेशवा थे, ये आपको ध्यान में करना है। नेक्स्ट पॉइंट की बात कर लेते हैं उन्नीस सौ तिरसठ की। तो उन्नीस सौ तिरसठ में आज ही जो पंजाब के फ्रीडम फाइटर थे उनको कहा जाता है grand old man Baba Kharak Singh ji, तो उनकी मृत्यु हो गई थी आज के दिन 6 अक्टूबर को उन्नीस सौ तिरसठ में। ये उनका फोटो मैंने दिया हुआ है, इसको आप देख लीजिए। देखिए, खड़क सिंह का जो, जो जन्म हुआ था वो सियालकोट में हुआ था, जो आज के पाकिस्तान में है। और यही जो अपने बाबा खड़क सिंह जी थे, यही जो शिरोमणि गुरुद्वारा प्रबंधक समिति है उसके प्रथम अध्यक्ष के रूप में स्थापित हुए थे, ये आपको ध्यान करना है। जो शिरोमणि गुरुद्वारा प्रबंधक समिति है उसके प्रथम अध्यक्ष जो थे वो हमारे बाबा खड़क सिंह जी थे, ये आपको ध्यान करना है।
इसके अलावा सेंट्रल सिख लीग जो थी उसके द्वारा भी अपने राजनीतिक करियर को यानी राजनीतिक विधाओं को आगे बढ़ाने वाले थे बाबा खड़क सिंह जी। इसके अलावा काफी पॉपुलर रहे हैं, काफी फेमस रहे हैं अपने स्वाधीनता संग्राम में योगदान के लिए बाबा खड़क सिंह जी। तो इनकी आज मृत्यु हुई थी 6 अक्टूबर को उन्नीस सौ तिरसठ को, ये आपको ध्यान में यहाँ पे रख लेना है। नेक्स्ट बात कर लेते हैं 1946 में जन्मे विनोद खन्ना जी की। तो हमारे जो भारतीय राजनीतिज्ञ के रूप में भी पहचान है और भारतीय प्रसिद्ध अभिनेता भी हैं विनोद खन्ना जी, उनका आज जन्म हुआ था 1946 में। विनोद खन्ना जी के बारे में आपको पता ही होगा कि अभी 2017 में कैंसर की बीमारी के कारण इनका निधन हो गया था, ये आपको ध्यान करना है। और 2017 में इनके निधन के बाद 2018 में मरणोपरांत इनको दादा साहब फाल्के पुरस्कार भी दिया गया था। तो ये आपको यहाँ से ध्यान में कर लेना है दो तीन बातें। विनोद खन्ना जी एक अभिनेता तो थे ही, साथ में एक सांसद के रूप में भी इन्होंने काम किया है, यानी इनका राजनीतिक करियर भी अच्छा खासा रहा है, तो इसलिए अच्छे खासे जाने जाते हैं हमारे विनोद खन्ना जी। नेक्स्ट बात कर लेते हैं 1987 की फिजी। तो फिजी जो था वो आज यानी 6 अक्टूबर को ही रिपब्लिक घोषित हुआ था, उसको गणराज्य डिक्लेयर कर दिया गया था आज के दिन 6 अक्टूबर को। और 7 अक्टूबर को उसका जो संविधान था वो 7 अक्टूबर से फोर्स में आ गया था, यानी ऑपरेशनल हो गया था। ये आपको ध्यान करना है। आज के दिन वो बनकर तैयार हुआ था, तो आज को डिक्लेयर कर दिया गया था रिपब्लिक के रूप में 1987 में 6 अक्टूबर को। फिजी के बारे में और ध्यान रखनी है। अगर फिजी की हम बात करें तो फिजी का देखिए नक्शा मैंने यहाँ पे दिया हुआ है। ये जो हमारा दक्षिण प्रशांत महासागर है उसमें जो हमारा मेलानेशिया जो एक द्वीप समूह का है, उसी द्वीप समूह में एक द्वीप देश है, यानी एक आइलैंड कंट्री है हमारा फिजी, आपको ध्यान करना है। अगर बात करें तो फिजी देश के अंतर्गत 322 कुल मिला के द्वीप आते हैं, जिसमें इनकी राजधानी जो है वो भी इंक्लूड है, जिसका नाम है सुवा। ये इसकी राजधानी है फिजी की, यहाँ पे आपको ध्यान में करना है। अगर फिजी की बात करें तो फिजी डॉलर यहाँ पे मुद्रा के रूप में चलता है, तो ऐसा आपको ध्यान में कर लेना है। नेक्स्ट पॉइंट की बात करें तो 1870 में आज के दिन जो एकीकृत इटली था, जो यूनिफाइड इटली था, उसकी कैपिटल के रूप में रोम को स्वीकृत कर लिया गया था, रोम को बना दिया गया था यूनिफाइड इटली की राजधानी। ये आपको कुछ पॉइंट यहाँ से ध्यान में कर लेने हैं। कुछ क्वेश्चन है यहाँ से जो आपको बहुत जरूरी है ध्यान में करना, जो हमारे एग्जाम के पर्पज से बहुत इंपॉर्टेंट है, जो आगे बन सकते हैं। सबसे पहला question, in which year was the Indian Penal Code Act passed? किस साल वो पास हुआ था ये याद करिए। तो देखिए 1860 में बनकर वो तैयार हुआ था और उन्नीस सौ बासठ में वो लागू कर दिया गया था। तो अगर आंसर की बात करें तो अठारह सौ बासठ ही उसका आंसर रहेगा। 1860 में वो बनकर तैयार हुआ था और अठारह सौ बासठ से वो फोर्स में आ गया था, वो पारित कर दिया गया था। ये आपको यहाँ से ध्यान में रखना है। नेक्स्ट बात कर लेते हैं, where is the headquarter of UNESCO? UNESCO का मुख्यालय कहां पर है? तो हमने अभी देखा था, पढ़ा था, इसका हेडक्वार्टर है पेरिस में। इसकी फुल फॉर्म मैंने आपको बताई थी, United Nation Educational Scientific and Cultural Organisation. इसका मुख्यालय पेरिस में है और 1945 में इसको बनाया गया था, ये आपको ध्यान में रखना है।
अगली बात कर लेते हैं what is the capital of Fiji. Fiji देश की जो कैपिटल है वो क्या है? तो अभी हमने पढ़ा था दक्षिण प्रशांत महासागर में एक द्वीप देश है जिसकी राजधानी है सुवा, तो इसके बारे में हमने पढ़ा था, आपको ध्यान करना है। तो ये थे कुछ आज के पॉइंट हिस्ट्री के। कल फिर मिलेंगे कुछ नए हिस्ट्री पॉइंट के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।